प्यार के तीन संतरे पुर्तगाली लोकथा। एक बार की बात है कि पुर्तगाल के एक राजा को शिकार का बहुत शौक था। एक दिन वह शिकार खेलने जंगल में गया। वहाँ उसको एक बहुत दुखी बुढ़िया मिली। वह भूख से मरी जा रही थी। उस राजकुमार के पास उसको देने के लिए उस समय पैसे तो नहीं थे, पर उसके पास काफी सारा खाना था जो वह अपने महल से रास्ते में खाने के लिए लाया था। उसने अपने नौकरों को बुलाया और उनको उस बुढ़िया को जो कुछ भी वह अपने साथ खाना लेकर आया था वह सब उसको देने के लिए कहा। बुढ़िया ने खूब पेट भर कर खाया पिया और खाने पीने के बाद राजकुमार को बहुत धन्यवाद दिया। वह बोली कि वह उसको उसके बदले में कुछ और नहीं दे सकती थी क्योंकि उसके पास कुछ और था ही नहीं, पर फिर भी उसके पास तीन संतरे थे जो उसने राजकुमार को दिए और उससे कहा कि वह किसी भी हालत में उनको न खोले और जब खोले तो किसी पानी की जगह के पास ही खोले और लंबा लंबा खोले, न कि चौड़ाई में। राजकुमार ने उससे वे संतरे ले लिए, उसको धन्यवाद दिया और फिर अपने रास्ते चल दिया। कुछ दूर जाने पर राजकुमार को लगा कि उसको एक संतरा खोलकर देखना चाहिए कि उसमें क्या था, पर वह ये भूल गया कि उस बुढ़िया ने उसको वह संतरा पानी के पास खोलने के लिए कहा था। जैसे ही उसने वह संतरा खोला उसमें एक बहुत सुंदर लड़की निकली। संतरे में से निकलते ही उसने पीने के लिए पानी मांगा। उसने कहा कि अगर उसको पीने के लिए पानी नहीं मिला तो वह मर जाएगी। अब राजकुमार के पास पानी तो था नहीं, सो वह उसको पानी नहीं दे सका, सो वह बेचारी लड़की मर गई। राजकुमार को उसके मरने का बहुत दुख हुआ, पर क्योंकि उसके पास अभी दो संतरे और बचे थे इसलिए वह इस लड़की की मौत को झेल गया। वह अपनी यात्रा पर और आगे बढ़ा। आगे चलकर उसने एक संतरा और खोला, पर इस बार भी वह ये भूल गया कि उसको उसे पानी के पास खोलना था। उसने जैसे ही दूसरा संतरा खोला उसमें से भी एक पहले से भी सुंदर लड़की निकली। बाहर निकलते ही उसने भी राजकुमार से पानी मांगा, पर राजकुमार के पास पहले की तरह से पानी नहीं था और इस तरह बिना पानी के पहले की तरह से वह लड़की भी मर गई। अब की बार राजकुमार को बहुत दुख हुआ, पर वह फिर अपनी यात्रा पर आगे चल दिया। पर अब की बार उसको तीसरा संतरा बिना पानी की जगह के खोलने की हिम्मत नहीं हुई कि कहीं ऐसा न हो कि इसमें से भी कोई लड़की निकले और वह भी बिना पानी के मर जाए। पर उसको ये जानने की इच्छा बहुत ज्यादा थी कि इस तीसरे संतरे में क्या हो सकता था, सो उसने पानी ढूंढना शुरू किया ताकि उसके पास वह ये तीसरा संतरा खोलकर ये देख सके कि उसमें क्या था। पानी मिलने पर उसने वह तीसरा संतरा खोल दिया। उसमें से भी एक लड़की निकली जो पहले वाली लड़कियों से कहीं ज्यादा सुंदर थी। उसने भी निकलते ही पानी मांगा। इस बार राजकुमार के पास पानी था, सो उसने तुरंत ही उसको पानी पिला दिया, पर क्योंकि वह लड़की बहुत ही पतली और नाजुक सी थी, राजकुमार उसको अपने साथ अपनी यात्रा पर आगे नहीं ले जा सकता था, सो उसने महल लौटने का विचार किया। उसने उसे पास के एक पेड़ पर चढ़ जाने के लिए कहा और खुद उसके लिए एक गाड़ी लाने चला गया।
सो वह लड़की तो पेड़ पर चढ़ गई और राजकुमार वहां से अपने महल चला गया। कुछ देर बाद एक नीग्रो स्त्री जो बहुत ही बदसूरत थी अपने मालिक के लिए वहां पानी भरने आई। उसने पानी में झांका, पानी बहुत साफ और शांत था। उस पानी में उसको उस सुंदर लड़की की जो पेड़ पर बैठी थी परछाई दिखाई दी। उसको लगा कि वह उसका खुद का चेहरा था, सो वह कह उठी, अरे तुम तो इतनी सुंदर हो, फिर तुम किसी का पानी क्यों भरती हो? तोड़ दो इस घड़े को। और यह कहकर उसने उस घड़े को जमीन पर मार मार कर तोड़ दिया। उधर पेड़ पर बैठी लड़की यह सब देखकर मुस्कुरा रही थी। केवल मुस्कुराना ही नहीं बल्कि वह तो जोर से हंसना भी चाह रही थी, पर कहीं वह नीग्रो स्त्री उसको सुन न ले और देख न ले, इस वजह से डर रही थी। पर फिर उससे रहा नहीं गया और वह जोर से हंस पड़ी। उसकी हंसी की आवाज़ सुनकर उस नीग्रो स्त्री ने चारों तरफ देखा कि कौन हंसा, पर उसको कोई दिखाई नहीं दिया। काफी देर के बाद उसको पेड़ पर बैठी वह लड़की दिखाई दी। उसको देखकर उसने कई तरह के इशारों से उसको पेड़ से नीचे आने के लिए कहा, पर उस लड़की ने ही कहते हुए उसको नीचे आने से मना कर दिया कि वह वहां राजकुमार का इंतजार कर रही थी और वह तब तक नीचे नहीं आ सकती थी जब तक राजकुमार न आ जाए। पर उस नीग्रो स्त्री ने, जो एक जादूगरनी भी थी, उसको फिर से नीचे आने की जिद की, आओ तुम नीचे आ जाओ ताकि मैं कम से कम तुम्हारा मुंह तो साफ कर दूं। उसने इतनी जिद की कि उस लड़की को पेड़ से नीचे उतरना ही पड़ा। उसके नीचे उतरते ही उस स्त्री ने उसको पकड़ लिया और उसका मुंह और सिर धोने का बहाना करने लगी। उसने उससे बहुत सारे सवाल भी पूछे। उस लड़की ने उसके सब सवालों के सही सही जवाब दे दिए। जब उस जादूगरनी को सब कुछ मालूम चल गया जो वह जानना चाहती थी, तो उसने अपने पास से एक पिन निकाली और उस लड़की के सिर में घुसा दी। जैसे ही उसने वह पिन उसके सिर में घुसाई, उसी समय वह लड़की एक फाख्ता बन गई और उड़ गई। उसके बाद वह नीग्रो स्त्री उस लड़की की जगह उस पेड़ पर जाकर बैठ गई और राजकुमार का इंतजार करने लगी। इस सब के जल्दी ही बाद राजकुमार भी वापस आ गया। उसने पेड़ के ऊपर देखा तो उसको बड़ा आश्चर्य हुआ कि वह तो वहां एक बहुत सुंदर लड़की छोड़कर गया था और वहां तो यह नीग्रो स्त्री बैठी हुई है। वह उस पर बहुत गुस्सा हुआ तो वह नीग्रो स्त्री रोने लगी और बोली कि किसी ने उसके ऊपर एक ऐसा जादू कर दिया है जिससे वह कभी तो सुंदर हो जाती है और कभी ऐसी नीग्रो जैसी हो जाती है। राजकुमार ने उसके ऊपर विश्वास कर लिया और उसको पेड़ से नीचे उतरने के लिए कहा। फिर उसके ऊपर दया करके वह उसको घर ले आया। अगले दिन वह सुबह सवेरे बहुत जल्दी उठा और अपने बागीचे में टहलने के लिए चला गया। कुछ देर बाद ही उसने एक सफ़ेद फाख्ता देखी जो उसको बागीचे के माली से बात कर रही थी। राजकुमार उस काली, बदसूरत और बुरी नीग्रो स्त्री के साथ कैसे अपने दिन गुजार रहे हैं, और यह कहकर वह उड़ गई। माली ने उसको तो कोई जवाब नहीं दिया, पर वह राजकुमार के पास पहुंचा और उससे ये सब कहकर उसके हाल चाल पूछे, आप मुझसे उसे क्या जवाब दिलवाना चाहते हैं? राजकुमार बोला, उसको कहना कि मैं ठीक हूँ और खुशी खुशी रह रहा हूँ। अगले दिन वह फाख्ता फिर वापस आई और माली से बोली, ओ मेरे बागीचे के माली, राजकुमार उस काली बदसूरत नीग्रो के साथ कैसे रह रहे हैं। माली ने कहा कि वह खुशी से रह रहे हैं और अच्छी जिंदगी बिता रहे हैं। इस पर वह फाख्ता बोली, और मैं बेचारी दुनिया में बिना किसी काम के इधर उधर उड़ती फिर रही हूँ। इस पर माली फिर से राजकुमार के पास गया और राजकुमार से जाकर वह कहा जो उस फाख्ता ने उससे कहा था। तब राजकुमार ने माली को एक रिबन का जाल बिछाने के लिए कहा ताकि वह उस फाख्ता को उस जाल में फांस कर पकड़ सके, क्योंकि वह उसको बहुत अच्छी लग गई थी। माली ने उसको पकड़ने के लिए रिबन का जाल बिछाया। अगले दिन वह फाख्ता फिर वहां आई और उसने माली से फिर वही पूछा तो माली ने फिर वही जवाब दिया। फिर उसने इधर उधर देखा तो खुद को फांसने के लिए रिबन का जाल देखकर जोर से हंसी और बोली, यह रिबन का जाल मेरी टांगों को फंसाने के लिए नहीं हो सकता। और यह कहकर वह उड़ गई। माली फिर राजकुमार के पास गया और फाख्ता ने जो कहा था वह उससे जाकर कह दिया। अब की बार राजकुमार ने उसको पकड़ने के लिए चांदी के तारों का जाल बिछवाया। सो माली ने उसको पकड़ने के लिए इस बार चांदी के तारों का जाल बिछाया। अगले दिन वह फाख्ता फिर आई और उसने माली से फिर वही कहा जो वह पहले से कहती चली आ रही थी और माली ने भी उसको वही जवाब दिया जो राजकुमार उससे कहलवाता चला आ रहा था। फिर वह चांदी के तारों का जाल देखकर बोली, हा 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 हा, ये चांदी के तारों का जाल मुझे पकड़ने के लिए नहीं हो सकता। और यह कहकर वह फिर उड़ गई। माली फिर राजकुमार के पास गया और उसको वह सब कुछ बताया जो फाख्ता ने उससे कहा था। इस बार राजकुमार ने उसको सोने के तारों का जाल बिछाने के लिए कहा। माली ने इस बार सोने के तारों का जाल बिछाया। अगले दिन वह फाख्ता फिर आई और उसने माली से फिर वही कहा जो वह पहले से कहती चली आ रही थी और माली ने भी उसको वही जवाब दिया जो राजकुमार उससे कहलवाता चला रहा था। फिर वह सोने के तारों का जाल देखकर बोली, हा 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 हा, ये सोने के तारों का जाल मुझे पकड़ने के लिए नहीं हो सकता। और यह कहकर वह फिर उड़ गई। माली फिर राजकुमार के पास गया और उसको वह सब कुछ बताया जो फाख्ता ने उससे कहा था। इस बार राजकुमार ने उसको हीरों का जाल बिछाने के लिए कहा। माली ने इस बार हीरों का जाल बिछाया। अगले दिन वह फाख्ता फिर आई, पर अब की बार उसने इधर उधर नहीं देखा और उस जाल में आकर फंस गई और बोली, हाँ, ये जाल मुझे पकड़ने के लिए ठीक है। और इस तरह उस फाख्ता ने अपने आप को उस जाल में फंस कर पकड़वा लिया। माली उस फाख्ता को पकड़कर राजकुमार के पास ले गया। जैसे ही उस नीग्रो स्त्री ने देखा कि उसकी वह फाख्ता पकड़ी गई, वह राजकुमार से बोली कि वह अपने आप को बहुत बीमार महसूस कर रही थी और उस बीमारी को ठीक करने के लिए उसको उसी फाख्ता का सूप चाहिए जो उसने अभी पकड़ी है। ये सुनकर राजकुमार ने कहा कि यह फाख्ता मारे जाने के लिए नहीं थी और वह उस फाख्ता को प्यार से सहलाने लगा। उसने उसके सिर पर हाथ फेरा तो उसको लगा कि उसके सिर में तो एक पिन घुसी हुई थी। उसने उस पिन को तुरंत ही खींचकर बाहर निकाल दिया। पिन के बाहर निकलते ही वह फाख्ता फिर से एक सुंदर लड़की में बदल गई और उसी शक्ल में आ गई जिस शक्ल में राजकुमार उसको पेड़ पर चढ़ा कर गया था। उसको अचानक अपने सामने देखकर राजकुमार को बड़ा आश्चर्य हुआ। तब उसने राजकुमार को वह सब बताया जो उस नीग्रो स्त्री ने उसके साथ किया था।
ये सुनते ही राजकुमार ने उस नीग्रो स्त्री को मरवाने का हुक्म दे दिया। मरने के बाद उस नीग्रो स्त्री की खाल का एक ढोल बनवा दिया गया और उसकी हड्डियों की सीढ़ियां बनवा दी गईं जिनसे होकर उसकी रानी अपने पलंग पर चढ़ती थी। उसने उस लड़की से शादी कर ली और वे दोनों खुशी खुशी रहने लगे।